Namaskar doston, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है pradeep, आप देख रहे हैं Technology up और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं axis bank के my zone credit card के बारे में। आज की इस वीडियो में my zone credit card के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। इसके चार्जेस के बारे में आपको बताऊंगा, बेनिफिट के बारे में बताऊंगा और एलिजिबिलिटी के बारे में बताऊंगा। तो अगर आप भी जानना चाहते हो axis bank का जो my zone credit card है उसके बारे में, तो इस वीडियो को पूरी देखिएगा, अच्छी तरह से समझिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए और इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो आगे भी पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए बिना किसी देर के अब वीडियो में आगे बढ़े। उससे पहले देखिए, हमने Telegram पर भी चैनल बना रखा है। अगर आप लेटेस्ट ऑफर इस तरह के पाना चाहते हो, कोई भी नया ऑफर आता है किसी भी क्रेडिट कार्ड पर या फिर कोई भी डील चलती है उसके बारे में जानना चाहते हो, तो हमारा जो Telegram चैनल है उसको जरूर ज्वाइन कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं, यहाँ पर देखिए मैं आ गया हूं axis bank की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो अभी ये करंट में जो मैं ये वीडियो बना रहा हूं इस पर ऑफर चल रहा है। अगर अभी आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करते हो, लेते हो, तो आपको किसी भी तरीके का कोई भी एनुअल फीस नहीं देनी और ना ही आपको कोई आपको ज्वाइनिंग फीस देनी है। लाइफ टाइम के लिए अभी करंट में ये axis bank का माई जोन जो क्रेडिट कार्ड है ये आपको फ्री में मिल रहा है। यहाँ पर आप देख भी सकते हो, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो lifetime free my zone credit card. तो अभी अगर आप अप्लाई करोगे तो आपको फ्री में ये क्रेडिट कार्ड आपको मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने axis bank की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको मैंने ओपन कर रखा है। अब बाद में इसका जो भी फीस रहती है वो फिर आपको देनी पड़ सकती है, बट अभी करंट में इसका ऑफर चल रहा है, फ्री में आपको ये क्रेडिट कार्ड मिल रहा है। अगर अप्लाई करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, कमेंट में मैंने पिन कर दिया है, वहां से आप अप्लाई कर सकते हो। अगर बाद में अगर इसको लेंगे तो इसका जो ज्वाइनिंग फीस रहती है वो रहती है पाँच सौ रुपये और एनुअल फीस रहती है वो फर्स्ट ईयर नील रहती है। फर्स्ट ईयर आपको कुछ भी नहीं देना रहता, उसके बाद आपको हर साल आपको पाँच सौ रुपये आपको पे करने रहेंगे, बट अभी करंट में ये फ्री मिल रहा है। अब इसके बाद दूसरा जो चार्जेस है उसके बारे में बात करते हैं, फीस के बारे में बात करते हैं, वो है कैश विड्रॉ फीस। अब देखिए, मैं अपनी पुरानी वीडियो में भी कहता आया हूं कि अगर आप किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड यूज कर रहे हो तो उस क्रेडिट कार्ड से कभी भी आप कैश विड्रॉ मत कीजिए, क्योंकि जो हम कैश विड्रॉ करते हैं उस पर काफी ज्यादा हमें जो है चार्ज फीस देनी पड़ती है। अब यहां पर बता रखा है 2.5% मिनिमम पाँच सौ रुपए। अब एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझा देता हूं। यहां पर मैंने कैलकुलेटर जो है ओपन कर लिया है, सॉरी कैलकुलेटर मैं ओपन कर लेता हूं। तो यहां पर देखिए, अगर आप दो हजार रुपए विड्रॉ करते हो सपोज इस क्रेडिट कार्ड से, तो इसका 2.5% आपको देना पड़ेगा। तो 2.5 कितना हो गया, यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं कितना, पचास रुपए हो गए, है ना। बट यहां पर बता रहा है कि मिनिमम है पांच सौ रुपए, तो पचास रुपए तो आपको देने नहीं रहेंगे, आपको देने पड़ेंगे पांच सौ रुपए। और यहां पर सपोज कीजिए अगर आप इस क्रेडिट कार्ड से आप तीस हजार रुपये विड्रॉ करते हैं तो इसका 2.5 कितना हो गया, 2.5, इसका साढ़े सात सौ रुपये के आसपास हो गया। फिर आपको साढ़े सात सौ रुपये देने पड़ेंगे, यानी कि पाँच सौ रुपये से अगर कम बन रहे हैं, अगर आप कोई भी अमाउंट विड्रॉ कर रहे हो 2.5% पाँच सौ रुपये से कम बन रहा है तो फिर आपको मिनिमम पाँच सौ रुपये देना ही पड़ेगा। और अगर पाँच सौ रुपये से फिर ज़्यादा बन रहा है तो वो अमाउंट फिर आपको पे करनी पड़ेगी। तो मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि जितना हो सके आप कैश विड्रॉ अवॉइड कीजिएगा। इसके साथ साथ दूसरा जो चार्जेज है उसके बारे में बात करते हैं। अगर आप इस क्रेडिट कार्ड से कोई भी चीज़ परचेज करते हो, और देखिए हर क्रेडिट कार्ड की एक बिलिंग टाइम रहता है, सपोज करें इसका जो 25 तारीख या फिर 26 तारीख जो भी है, एक एग्जांपल मैं दे रहा हूं, तो अगर समय पर आप पेमेंट नहीं करेंगे तो आपको पे करना पड़ेगा 3.6% पर मंथ के हिसाब से, जो एनुअल होगा 52.86, काफ़ी ज़्यादा चार्ज है। तो मैं आपको ये बात भी कहता हूं कि अगर आप क्रेडिट कार्ड से कोई भी चीज़ परचेज करते हो, खरीदते हो, तो समय पर आप उसका रीपेमेंट कर दीजिए, जिससे कि आपको किसी भी तरीके का चार्ज ना लगे। काफ़ी सारे लोग जो चार्ज पे भी करते हैं इस तरह का, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि जब भी आप कोई भी सामान परचेज करें समय पर आप पे कीजिएगा, जो भी आपका अमाउंट रहती है ड्यू वो आप भर दीजिएगा। अब देखिए ये तो आपको पे करना ही पड़ेगा, इसका जो इंटरेस्ट है वो तो आपको देना ही पड़ेगा। इसके साथ साथ ओवरड्यू पेनल्टी और लेट पेमेंट फीस भी आपको देनी पड़ेगी। और वो क्या है, अगर पाँच सौ रुपए तक है तो वो फिर आप नील रहेगा, पाँच सौ एक से लेकर पाँच हजार रुपए तक है फिर आपको पाँच सौ रुपए एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। पाँच हजार एक से लेकर दस हजार रुपए तक है फिर आपको साढ़े सात सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। और दस हजार रुपये यहाँ पर बता रखा है दस हजार रुपये तक इससे ज़्यादा है तो फिर आपको बारह सौ रुपये पे करने पड़ेंगे, यानी कि इंटरेस्ट तो आपको देना पड़ेगा, इसके साथ साथ ये भी आपको अमाउंट पेनल्टी जो है, जो ओवरड्यू जो अमाउंट रहती है उसका आपको ये भी पेनल्टी आपको देनी पड़ेगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर अगला जो चार्जेज है, जो फीस है, वो है फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन फीस। अगर आप फॉरेन करेंसी में कोई भी ट्रांजैक्शन करते हो तो उस पर आपको 3.5% आपको जो ट्रांजैक्शन फीस आपको देनी रहेगी। ये भी मैं आपको एग्जांपल के थ्रू समझा देता हूँ। जैसे कि आपने एक लाख रुपए की कोई ट्रांजैक्शन करी फॉरेन करेंसी में, ठीक है, तो इसका हो गया 3.50 और इसको करते हैं तो तीन हज़ार पाँच सौ रुपये हो गया। तो ये इतना आपको पे करना पड़ेगा। तो फॉरेन करेंसी में कोई भी ट्रांजैक्शन करते हो तो फिर आपको 3.5% आपको जो ट्रांजैक्शन फीस पे करनी पड़ेगी। ओवर लिमिट पेनल्टी ये भी आपको पे करना पड़ेगा 2.5% और मिनिमम है पाँच सौ रुपये। अब यहाँ पर इसके बारे में आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपकी कार्ड की जो लिमिट है वो है बीस हजार रुपये और उससे ज़्यादा आप स्पेंड करते हो तो फिर उस पर आपको जो ओवर लिमिट आप यूज कर रहे हो, जो आपको एक लिमिट दी गई है उससे ज़्यादा अगर आप यूज करोगे तो फिर आपको उसका 2.5% देना रहेगा। मिनिमम है पाँच सौ रुपये। अगर पाँच सौ रुपये से कम बनता है तो पाँच सौ रुपये तो आपको देने पड़ेंगे, बट पाँच सौ रुपये से जैसे कि छः सौ रुपये बन गए, आठ सौ रुपये बन गए, फिर वो आपको पे करना पड़ेगा। तो ये भी आपको ध्यान रखनी है। अब इसके साथ साथ रेंट ट्रांजैक्शन फीस, अब अगर आप कोई भी अपना घर का रेंट देते हो या फिर गोदाम का रेंट देते हो या फिर अपनी शॉप का रेंट देते हो तो उस पर भी आपको एक परसेंट जो आपको ट्रांजैक्शन फीस आपको पे करना पड़ेगा। तो ये हो गई इसके फीस एंड चार्जेस के बारे में। अब बात करते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। तो सबसे पहला जो बेनिफिट मिलता है आपको इस क्रेडिट कार्ड पर, वो मिलता है आपको welcome gift. आपको सोनी लिव का एनुअल सब्सक्रिप्शन आपको इस क्रेडिट कार्ड पर मिल जाता है, जो कि वर्थ है नौ सौ निन्यानवे रुपीज का। और एक ऑप्शन और अवेलेबल है, अगर आप अगले साल भी इस सब्सक्रिप्शन को लेना चाहते हो तो इसके लिए बट कंडीशन ये है कि आपको एक साल में डेढ़ लाख रुपए स्पेंड करने पड़ेंगे, तो फिर आपको अगले साल भी ये सोनी लिव का एनुअल सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा। तो पहला बेनिफिट आपको मिल जाता है सोनी लिव का एक साल का सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाता है इस क्रेडिट कार्ड पर। दूसरा जो बेनिफिट मिलता है वो मिलता है अगर आप एक टिकट बाय करते हो तो दूसरी टिकट आपको फ्री में मिल जाएगी, यानी कि buy one get one free. यहाँ पर देख सकते हो buy one get one free on movie ticket. But यहाँ पर कंडीशन ये है कि जो मूवी टिकट आप बाय करोगे, खरीदोगे, वो पेटीएम मूवीज से आपको बाय करनी पड़ेगी। और इस बेनिफिट का फायदा महीने में आप एक बार आप ले सकते हो और मैक्सिमम आपको जो डिस्काउंट मिलेगा वो टू हंड्रेड रुपीज का मिलेगा और इसके लिए आपको ये कूपन कोड यूज करना पड़ेगा। अगला जो बेनिफिट है आपकी पेट पूजा से रिलेटेड है। आप स्विगी से कोई फूड ऑर्डर करते हो तो आपको फ्लैट 120 का आपको ऑफ मिलेगा। बट यहाँ पर भी कंडीशन रखी गई है। कंडीशन ये है कि मिनिमम आपका जो ऑर्डर है, मिनिमम आपको स्पेंड करना पड़ेगा पाँच सौ रुपये। अगर आप मिनिमम ऑर्डर करते हो पाँच सौ रुपये का तो आपको 120 का आपको ऑफ मिलेगा और महीने में आप दो बार इसका फायदा ले सकते हो, बेनिफिट का लाभ उठा सकते हो। अगले बेनिफिट की बात करें तो आप एक्सिस बैंक के जो पार्टनर रेस्टोरेंट है वहां पर डाइनिंग करने जाते हो तो वहां पर आपको 15% का आपको डिस्काउंट मिलेगा। बट इसके लिए मिनिमम आपका जो ऑर्डर है वो ढाई हजार रुपये का होना चाहिए और मैक्सिमम बेनिफिट आप पाँच सौ रुपये तक का ले सकते हो। महीने में एक बार इसका बेनिफिट आप ले सकते हो। इसके साथ साथ अगला जो बेनिफिट मिलता है आपको मिलता है एयरपोर्ट पर जो लॉन्ज रहते हैं उनका एक्सेस, कॉम्प्लीमेंट्री एक्सेस आपको मिल जाता है। यानी कि तीन महीने में एक बार आप किसी भी लॉन्च पर आप जा सकते हो, विजिट कर सकते हो एयरपोर्ट के। अगर आप फ्लाइट से कहीं पर जाते हो तो आपके लिए काफ़ी अच्छा ये बेनिफिट है। मैं भी गया था एक बार तो मैंने भी इसका फ़ायदा उठाया था। मैं आपको बता देता हूँ लॉन्च का एक्सेस क्या रहता है। जैसे कि आप एयरपोर्ट पर पहुँच गए, आपकी फ़्लाइट उड़ने में दो तीन घंटे हैं, आप फ्लाइट डिले हो गई है तो जो लॉन्च रहते हैं वहाँ पर आप जा सकते हो, क्रेडिट कार्ड से एंट्री कर सकते हो। फिर वहाँ पर आपको फ्री में वाईफाई मिलता है, फ्री में अनलिमिटेड फूड आप खा सकते हो, अनलिमिटेड आप जूस पी सकते हो, कोल्ड ड्रिंक आप ले सकते हो। तो काफ़ी अच्छी फैसिलिटी है लॉन्च की। तो आपको साल में चार बार आपको लॉन्च का एक्सेस मिल जाता है इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू। तो आपको एयरपोर्ट पर कॉम्प्लीमेंट्री लॉन्च एक्सेस भी मिल जाता है पर कैलेंडर क्वार्टर। इसके साथ साथ अगला जो आपको बेनिफिट मिलता है वो मिलता है एजियो पर। अगर आप एजियो पर शॉपिंग करते हो और आपकी जो शॉपिंग है जो स्पेंड करते हो, अगर आप शॉपिंग कर रहे हो दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की या फिर उससे ज़्यादा की, तो आपको फ्लैट वन थाउजेंड का आपको जो है डिस्काउंट मिलेगा, ऑफ मिलेगा। इसके साथ साथ अगला जो बेनिफिट मिलता है आपको वो मिलता है फ्यूल अप। फ्यूल अगर आप पूरे भारत में कहीं पर भी फ्यूल डलवाते हो, बाइक में या फिर अपनी गाड़ी में फ्यूल डलवाते हो, तो उस पर जो एक परसेंट फ्यूल सरचार्ज रखता है वो वेव ऑफ हो जाता है, यानी कि आपको नहीं देना पड़ता, माफ़ हो जाता है। बट यहाँ पर कंडीशन रखी गई है कि महीने में एक बार आप इसका इसका बेनिफिट ले सकते हो और मैक्सिमम चार सौ रुपये का बेनिफिट आप ले सकते हो। और जो है मिनिमम आप जो ट्रांजैक्शन करोगे चार सौ रुपये से लेकर चार हज़ार के बीच में होनी चाहिए, तभी आपको जो फ्यूल पर एक परसेंट फ्यूल सरचार्ज लगता है वो वेव ऑफ होगा, यानी कि माफ होगा। अगला जो बेनिफिट आपको मिलता है वो मिलता है अगर आप कोई शॉपिंग करते हो और आपका जो कुछ जैसे कि फ्रिज बाई कर रहे हो, टीवी बाई कर रहे हो, कुछ दूसरी चीज़ बाई कर रहे हो और उसका जो बिल है, इनवॉइस है ढाई हज़ार रुपये या फिर ढाई हज़ार रुपये से ज़्यादा का है, तो उसको आप ईएमआई में कन्वर्ट करवा सकते हो। तो ये भी काफ़ी अच्छा आपको बेनिफिट मिल जाता है इस क्रेडिट कार्ड पर। ढाई हज़ार रुपये या फिर ढाई हज़ार रुपये से ज़्यादा का जो भी सामान परचेज करते हो तो उसको आप ईएमआई में कन्वर्ट करवा सकते हो। इसके साथ साथ आप अगर इस क्रेडिट कार्ड के थ्रू दो सौ रुपये स्पेंड करते हो तो आपको चार एज रिवार्ड पॉइंट आपको मिलते हैं, जिनको आप रिडीम कर सकते हो एज रिवार्ड का जो कैटलॉग है वहां पर जाकर, और इसकी जो वैलिडिटी रहती है तीन साल की रहती है। तो ये भी आपको यहाँ पर दो सौ रुपये स्पेंड करने पर आपको चार एज रिवार्ड पॉइंट भी आपको मिलते हैं। बट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, यहाँ पर देखिए साफ साफ मेंशन है, no reward point will be credit for movies. अगर आप मूवी टिकट बुक करते हो, फुल भरवाते हो, insurance, wallet, rent, utilities, education, government institution का जो ट्रांजैक्शन रहती है उन पर करते हो तो उस पर आपको किसी भी तरीके का रिवार्ड पॉइंट आपको नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं, ये तो हो गए इसके बेनिफिट के बारे में, अब बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी की। तो एलिजिबिलिटी ये है कि देखिए आपकी जो एज है 18 साल से 70 साल के बीच में होनी चाहिए, 18 से 70 ईयर के बीच में आपकी एज होनी चाहिए और आपकी एक स्टेबल इनकम होनी चाहिए, यानी कि महीने की आपकी एक फिक्स इनकम आ रही है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और आप भारत के नागरिक होने चाहिए या फिर एनआरआई है तो भी आप इस कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ साथ आपको प्रूफ ऑफ इनकम में आपको देना पड़ेगा, आई वो आप आईटीआर की कॉपी दे सकते हो, इनकम प्रूफ आप अपनी सैलरी स्लिप दे सकते हो, फॉर्म सिक्सटीन रहता है वो आप दे सकते हो। और आपको एड्रेस प्रूफ में जो भी राशन कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, इलेक्ट्रिसिटी का बिल हो गया, लैंडलाइन बिल हो गया, टेलीफोन का बिल हो गया, वो आप जो है एज ए रेजिडेंस प्रूफ और आइडेंटिटी प्रूफ आप दे सकते हो, आधार कार्ड हो गया तो ये आप अपना रेजिडेंस प्रूफ या फिर जो आइडेंटिटी प्रूफ आप दे सकते हो और आपको पैन कार्ड देना रहेगा। तो अगर आपको अप्लाई करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, वहां से आप अप्लाई कर सकते हो। और मन में कुछ डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, पूरी पूरी कोशिश रहेगी आपको जो भी कमेंट है उसका आंसर देने की। तो आज की वीडियो में इतना ही था। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो आगे पाना चाहते हैं तो। और आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं जल्द एक और नई जानकारी के साथ।